ॐ गण गणपतये नमः। श्री गुरुदेव दत्त। नमस्कार मित्रों, Prophet666 चैनल में आपका स्वागत है। कैसे हो आप? आशा करती हूँ कि आप ज़रूर कुशल मंगल होंगे।
मित्रों, आज इस वीडियो में मैं आपको एक से ज़्यादा दुश्मनों को एक साथ परास्त करने के, यानी कि हराकर भगाने के या नष्ट करने के एक शक्तिशाली तीन शब्दों के भगवान विष्णु के छोटे से लेकिन अत्यंत शक्तिशाली मंत्र के बारे में बताने जा रही हूँ। अगर आपको यह वीडियो पसंद आ जाएगा तो कृपया सब्सक्राइब करना मत भूलिए और तुरंत नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन पर क्लिक करें। यह मंत्र श्री विष्णु सहस्त्रनाम स्तोत्रम में वर्णित भगवान विष्णु के नाम क्रमांक 125 विश्वक्सेन पर आधारित है। कूर्म पुराण के अनुसार विश्वक्सेन भगवान विष्णु के एक अंग से ही प्रकट हुए थे और उनके हाथों में शंख, सुदर्शन चक्र और गदा थी और उन्होंने पीले रंग के कपड़े धारण किए थे। विश्वक्सेन को सेनाधिपति या विष्णु भगवान के सेना के सेनापति और वैकुंठ के द्वारपाल भी माना जाता है। दूसरे प्राचीन ग्रंथों के अनुसार वानर राज सुग्रीव को त्रेता युग में विश्वक्सेन का अवतार माना जाता है। कई प्राचीन ग्रंथों के अनुसार भगवान विष्णु के विश्वक्सेन रूप की पूजा करना अत्यंत लाभदायक साबित होता है और वह साधक की दुष्ट शक्ति और खतरनाक शक्तियों से रक्षा करता है। अब मैं आपको इस मंत्र के विधि के बारे में बताने जा रही हूँ, कृपया ध्यान से सुनिए। अगर आप बहुत सारे दुश्मनों से पीड़ित हो और वह हमेशा आपको परेशान कर रहे हैं तो आप इस मंत्र के जाप की शुरुआत किसी भी दिन कर सकते हो। किसी भी खास पूजा विधि की आवश्यकता नहीं है और दिशा, आसन, माला इत्यादि का भी बंधन नहीं है। साधक ने विष्णु भगवान का स्मरण करके आगे बताए हुए मंत्र को रोज सवेरे, रात को सोने से पहले 5 से 10 मिनट बोलना है।
अब मैं आपको मंत्र सुनाने जा रही हूँ, कृपया ध्यान से सुनिए। मंत्र इस प्रकार से है। ओम विश्वक्सेनाय नमः। मंत्र फिर से सुनिए। ओम विश्वक्सेनाय नमः। इस मंत्र का अर्थ ऐसा होता है, I salute Lord Vishnu who attacks the armies of evil from all directions. दुष्टों की सेना पर हर दिशा से आक्रमण करने वाले विष्णु भगवान को मेरा नमन। अगर आपको हमारा चैनल पसंद आ गया हो तो कृपया सब्सक्राइब करना मत भूलिए। प्रभु सबका कल्याण करेंगे।